नमस्कार, जोहार। SB Job Material में आपका स्वागत है। तो आज हम लोग यहाँ पर दो अलग-अलग अलपसंख्यक विद्यालय से टीचिंग पोस्ट के लिए वैकेंसी जो निकल करके आए हुए हैं उसके बारे में डिटेल से जानेंगे। आपका विद्यालय है जीईएल प्राथमिक विद्यालय और दूसरा जो विद्यालय है संत इग्नासुस उच्च विद्यालय गुमला। इससे पहले बताते चलूं कि जो आपका सहायक आचार्य नियुक्ति परीक्षा जो इक्कीस नवंबर को आपका निर्धारित की गई है कहाँ के लिए, तो वह जो है सिमडेगा जिला बानो प्रखंड के अलपसंख्यक विद्यालय में अपरिहार्य कारणों से स्थगित की गई जो सहायक आचार्य नियुक्ति परीक्षा की तिथि जो है निर्धारित की गई है। अगर यह विद्यालय जो है सिमडेगा जिला में जो है बानो प्रखंड के जो अलपसंख्यक विद्यालय उसमें अगर फॉर्म भरे होंगे तो उनका जो है एग्ज़ाम का डेट जो था वह स्थगित किया गया था, वह न्यू एग्ज़ाम डेट जो है आ चुका है। विभाग के निर्देश के बाद जो है निर्धारित तिथि के अनुसार जीईएल मध्य विद्यालय एल्ला का सहायक आचार्य पद हेतु लिखित परीक्षा 21 नवंबर 2022 दिन सोमवार को आरसी माध्यमिक माध्यमिक विद्यालय बाकी में दिन 11 बजे पूर्वाह्न से होगी, जिसमें वही अभ्यर्थी भाग ले पाएंगे जो संबंधित पद के लिए पूर्व में आवेदन दे चुके हैं। तो यह कुछ जानकारी थी। चलिए हम लोग देख लेते हैं वैकेंसी। तो पहला जो वैकेंसी है आपका संत इग्नायुस उच्च विद्यालय गुमला से। चलिए इसको हम लोग डिटेल से जान लेते हैं कौन सा पोस्ट के लिए वैकेंसी है, कब तक अप्लाई कर सकते हैं। इससे पहले अगर आप मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, इससे आप तक नए नए वैकेंसी के अपडेट्स जो है बिल्कुल फ्री में मिलते रहेंगे। तो आपका जो यह जो विद्यालय है इसमें आपका जो पद है वह आप देख सकते हैं, भौतिकी गणित एक पद है। इसमें भौतिकी में प्रस-, आपका प्रतिष्ठान स्नातक और प्रशिक्षित भी होना चाहिए। वहीं दूसरा जो पोस्ट है आपका नागरिक शास्त्र इतिहास में, इसमें एक पोस्ट है। इसमें भी आपका जो है राजनीतिक शास्त्र स्नातक प्रतिष्ठा होना चाहिए और प्रशिक्षित भी होना चाहिए। वहीं इसमें जो है आदेशपाल का भी पोस्ट निकल करके आए हुए हैं, आदेशपाल का भी पोस्ट है, एक मैट्रिक इसमें होना चाहिए और इलेक्ट्रिकल प्लम्बर ज्ञान होना चाहिए। पद के लिए आपका सहायक शिक्षक, शिक्षकेतर कर्मचारी की आवश्यकता है, यह सबका आवश्यकता है। नियुक्ति में झारखंड सरकार द्वारा निर्धारित योग्यता, अर्हता तथा उम्र सीमा जो है मान्य होगी। अर्हताधारी अभ्यर्थी अपना आवेदन सभी शैक्षणिक प्रशैक्षणिक प्रमाण पत्रों की स्व अभिप्रमाणित छायाप्रति के साथ दिनांक तीस ग्यारह दो हज़ार बाईस के अपराह्न तीन बजे तक आपका निबंधित डाक द्वारा सचिव के पदनाम से भेजे जा सकते हैं। पाँच बारह दो हज़ार बाईस को नागरिक शास्त्र इतिहास का नौ बजे से और दिनांक छः बारह दो हज़ार बाईस को भौतिकी, गणित और आदेश पाल समय नौ बजे से क्या है मूल प्रमाण पत्र के साथ लिखित परीक्षा हेतु आप विद्यालय परिसर में उपस्थित होंगे। तो यह सूचना थी, यह वैकेंसी थी। वहीं दूसरा जो वैकेंसी है आपका जीईएल प्राथमिक विद्यालय से है। आ, इसमें जो है आपका आवश्यकता वह यह जो विद्यालय है वन टू फाइव है और इसमें तीन पोस्ट के लिए वैकेंसी है, तीन सहायक आचार्य की आवश्यकता है। अर्हताधारी जो है टीटीसी, डीएलएड प्रशिक्षित अभ्यर्थी आवेदन जो है कर सकते हैं। आवेदन पत्र दिनांक दो बारह दो हज़ार बाईस के अपराह्न तीन बजे तक निबंधित डाक द्वारा जो है विद्यालय सचिव पदनाम आमंत्रित किए जाते हैं। उक्त तिथि के पश्चात आवेदन जो है स्वीकार नहीं किया जाएगा। सहायक आचार्य की नियुक्ति सरकार द्वारा निर्धारित वेतनमान लेवल फोर जो है आपका ग्रेड पे आप देख सकते हैं पर की जाएगी। आपका चयन की प्रक्रिया जो है हिंदी, अंग्रेजी, गणित, सामाजिक विज्ञान एवं विज्ञान में लिखित परीक्षा के प्राप्तांक के आधार पर विद्यालय प्रबंधक समिति द्वारा गठित कमेटी के द्वारा की जाएगी। चयन के लिए लिखित परीक्षा हेतु दिनांक सात बारह दो हज़ार बाईस को पूर्वाह्न दस बजे मूल प्रमाण पत्रों के साथ विद्यालय में उपस्थित होंगे। अगर आप योग्यता रखते हैं तो आप इसे अप्लाई कर सकते हैं। आपका अप्लाई करने का या फिर आपका आवेदन पत्र विद्यालय परिसर पहुंचने का जो तिथि है आपका दो बारह दो हज़ार बाईस है और इसमें आपका एग्जाम जो हो जाएगा वह आपका सात बारह दो हज़ार बाईस को होगा और उस दिन मूल प्रमाण पत्रों के साथ आपको विद्यालय परिसर में उपस्थित होना है। तो यह कुछ जानकारियाँ थी जो हम लोगों ने देखा। अगर यह वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you.